आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में क्या दे रखा है? क्वेश्चन में दे रखा है कि find the equation of the circle, ठीक है। तो हमें इक्वेशन फाइंड आउट करना है एक सर्किल का जिसका सेंटर क्या है, एच कॉमा के है। और फर्स्ट में क्या बोला है कि वो एक्स Axis को टच कर रहा हो, सेकंड में बोला है वाई Axis को टच करे और थर्ड में बोला है दोनों Axis को टच करे, ठीक है। सबसे पहले फर्स्ट को देख लेते हैं। तो ये हमारा मान लो कोऑर्डिनेट Axis ऐसा कुछ है, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेट Axis हो गया हमारा, ये एक्स और ये वाई Axis. अब क्या बोला है कि हमारा जो सर्किल है वो एक्स Axis को टच कर रहा होगा, ऐसा हमारा कोई सर्किल होगा जो एक्स Axis को टच कर रहा है। तो ये हमारा सेंटर हो गया सर्किल का, जो दे रखा है क्या, एच कॉमा के। अब देखो सेंटर से अपन परपेंडिकुलर ड्रॉ करें किस पे, एक्स Axis पे, ठीक है। परपेंडिकुलर ड्रॉ किया मैंने तो यही हमारा रेडियस के इक्वल हो जाएगा, ये हमारा रेडियस, और ये रेडियस हमारा देखो किसके इक्वल हो जाएगा, इसके वाई कोऑर्डिनेट that is के के इक्वल, ठीक है। तो हमें सेंटर पता है और रेडियस पता है, तो सर्किल का इक्वेशन क्या हो जाएगा, एक्स माइनस एक्स वन यानी कि एच, देखो ये हमारा एक्स वन और ये वाई वन है, तो एक्स माइनस एक्स वन का whole square plus y minus y one का whole square is equal to r का स्क्वायर, आर का स्क्वायर देखो हमारा क्या हो जाएगा, आर हमारा के है तो के का स्क्वायर, ओके। तो ये हमारी वैल्यू क्या आ गई, देखो इसको सॉल्व करो तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी एक्स, एक्स का स्क्वायर प्लस एच का square minus two h x plus y का स्क्वायर प्लस के का square minus two k y is equal to k का स्क्वायर लिखा हुआ है, तो यहाँ से देखो कैंसिल क्या हो गया हमारा, के स्क्वायर से के स्क्वायर कैंसिल, तो हमारी सर्किल की इक्वेशन आ चुकी है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ अरेंज करके इसको, ठीक है। तो x square plus y square, ठीक है, minus two h x minus two k y, okay, plus h square is equal to zero. तो ये हमारी फर्स्ट वाले के कॉरस्पॉन्डिंग यानी कि जो अब एक्स Axis को टच करेगा सर्किल तो उसका इक्वेशन आ गया। सेकंड को सॉल्व करते हैं, उन्होंने बोला था वाई Axis को टच करे, तो देखो वाई Axis को टच करेगा तो हमारा सर्किल कुछ इस टाइप में होगा। ये देखो ये कोऑर्डिनेट Axis है। अब क्या कर रहा है हमारा, ये सर्किल, ये सर्किल हमारी वाई Axis को टच कर रही है, तो ऐसा कुछ सर्किल है मान लो, ये रहा हमारा सर्किल, ओके, जो वाई Axis को टच करेगा। देखो सेंटर अभी भी इसका क्या है, सेंटर यहाँ पे एच कॉमा के ही रहेगा। अब देखो वाई Axis पे सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो ऐसा कुछ, ठीक है, तो ये हमारा रेडियस के इक्वल हो जाएगा। और देखो ये, ये क्या हो जाएगा, ये एक्स कोऑर्डिनेट जो हमारा एच है उसी के इक्वल हो जाएगा, आर इक्वल टू एच, अपन देख सकते हैं ज्योमेट्री से। तो यहाँ पे सर्किल के इक्वेशन क्या हो जाएगा, एक्स माइनस एक्स वन का square plus y minus y one का whole square is equal to radius, radius हमारा क्या है, एच है, तो एच का स्क्वायर।
इसको सॉल्व करो, ये x square plus h square minus two h x लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है? Y square plus k square minus two k y is equal to h square. देखो कैंसिल क्या क्या हो गया हमारा, एच स्क्वायर से एच स्क्वायर कैंसिल, तो हमारी सर्किल की इक्वेशन क्या आ गई, x square plus y square minus two h x minus two k y plus यहाँ पे k square is equal to zero. तो ये हमारे सेकेंड सेकेंड वाले कंडीशन के कॉरस्पॉन्डिंग हमारा सर्किल का इक्वेशन देखो ये आ चुका है। थर्ड में क्या बोला था कि बोथ Axis को टच करे, ठीक है, तो थर्ड में अपन सॉल्व करते हैं। जब बोथ Axis को टच करेगा तो हमारा सर्किल कुछ इस टाइप में दिखेगा। देखो ये हमारा कोऑर्डिनेट Axis है और इसमें क्या बोला है कि बोथ Axis को टच करे, ठीक है, तो बोथ Axis को टच करेगा उस समय देखो ये ऐसा कुछ हमारा सर्किल हो जाएगा, ये रहा हमारा सर्किल ऐसा मान लो, ठीक है, जो बोथ Axis को टच कर रहा है। अब देखो ये जो सेंटर अभी भी क्या था, एच कॉमा के ही था, एच कॉमा के। अब देखो जब बोथ Axis को टच करेगा तो हमारा ये ये भी रेडियस हो जाएगा और ये भी हमारा रेडियस ही हो जाएगा, दोनों पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करें तो, ठीक है। तो रेडियस हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो रेडियस अपन यहाँ पे बोल सकते हैं रेडियस किसके इक्वल हो जाएगा, या तो के या तो एच के इक्वल। और एक चीज अपन देख सकते हैं यहाँ से, जो एच और के है ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, के इक्वल टू एच ही होने वाला है। इस रिलेशन से भी देख सकते थे अपन, रेडियस हमारा के के इक्वल भी हो सकता था या तो एच के इक्वल, तो यहाँ से भी देख सकते थे के इक्वल टू एच हो जाएगा, या तो डायरेक्टली ज्योमेट्री से भी देख लो, जितना एच होगा उतना ही के होगा हमारा, ठीक है। तो के इक्वल टू एच आ गया, तो यहाँ से सर्किल का इक्वेशन क्या हो जाएगा, सर्किल का इक्वेशन लिखो तो x minus x one that is x minus h का स्क्वायर, एच का होल स्क्वायर सॉरी, तो वाई माइनस के का whole square is equal to, यहाँ पे अगर मैं के लेके चला होता तो आर हमारा के हो जाता, तो के का स्क्वायर। अब देखो एच भी हमारा के था, तो यहाँ पे जो x माइनस के रख देता हूँ एच के जगह पे, और ये है y माइनस के का whole square is equal to k का होल स्क्वायर। तो यहाँ से वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, इसको सॉल्व करो तो ये हमारा लिखा हुआ x square plus k square minus two k x plus y square plus k square minus two k y is equal to k square. तो एक के स्क्वायर से एक के स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा यहाँ पे, x square plus y square minus two k x, ठीक है, minus two k y plus k square is equal to zero बचा, ठीक है। तो यही हमारा सर्किल का इक्वेशन हो जाएगा थर्ड वाले कंडीशन के अबाउट। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।